हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exmazest में। जैसा कि आप सब लोग Ntpc का जो रिवाइज Result आने वाला था और RRC GROUP D में से जो CBT-2 हटने वाला था उसके बारे में जो ऑफिशियल नोटिस है रेलवे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से आ चुका है और ये आप नोटिस भी देख सकते हैं। इन सभी पॉइंटों पर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि 20 गुना यूनिक कैंडिडेट लिए गए हैं और आपका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है और इसके अंदर जो भर्ती प्रक्रिया है यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस है वो आपका कब तक हो जा हो जाएगा। तो इस वीडियो में इन सभी पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं, ministry of railway in in terms of order of RRBs ERB has constitute a committee to examination to concern of candidate, यानी कि जो कमेटी बनाई गई थी कैंडिडेट के कंसर्न के लिए 26/1 को, उसका जो फाइनली Result है वो इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को सौंप दिया है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इसके अंदर Ntpc CBT-2 और Rrc के बारे में आपको अपडेट दी गई है। देखिए आप सेकंड पॉइंट में देख सकते हैं, 20 times unique candidate will be considered, will be shortlisted with pay level wise for second stage computer CBT। यानी कि लेवल वाइज का मतलब ये है 2, 3, 4, 5 और 6 जो आपके लेवल थे उसी के अकॉर्डिंग आपको 20 गुना कैंडिडेट देखने के लिए मिलेंगे। देखिए थर्ड पॉइंट में आप देख सकते हैं, the candidate already announced qualified will continue to remain qualified, यानी कि जो कैंडिडेट पहले से क्वालिफाई थे वो अब भी क्वालिफाई ही माने जाएंगे, उनको हटाया नहीं जाएगा किसी को भी। फोर्थ में देख सकते हैं आप, the list of additional candidate getting shortlisted will be notice to each pay level, यानी कि जो आपकी शॉर्ट लिस्टेड होगी एडिशनल वाले जो अब दोबारा से इसके अंदर ऐड होंगे तो वो पे लेवल के हिसाब से आपको आएगी। पे लेवल मैंने बता दिया आपको कि पे लेवल के बारे में ही क्या बोल रहा है। अगले देखते हैं, RRB wise second stage CBT for each pay level with all candidates will all candidates RRB accommodate in a single shift which should eliminate normalization where wherever single shift is not possible because the because of capacity of concentrate of otherwise Percentile based normalisation will be done, यानी कि इन्होंने यहाँ पे बोला है कि जैसे मालदा जोन हो गया, चंडीगढ़ जोन हो गया या फिर मुंबई जोन हो गया, इन सब का जो एग्ज़ाम होगा वो एक ही दिन होगा और शिफ्ट जो होगी वो एक ही शिफ्ट रखी जाएगी, जिससे कि नॉर्मलाइजेशन में जो मार्क्स का डिफरेंस है वो ज़्यादा से ज़्यादा ना हो पाए, इसलिए एक ही शिफ्ट रहेगी। तो अब आप सी बी टी टू के लिए तैयार हो जाइए। वहीं फिफ्थ पॉइंट में देखते हैं सीरियल नंबर आर सी सी, यानी कि ये इन्होंने बताया है सी बी टी टू के लिए जो ग्रुप डी में कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था उनमें बोल रहे थे कि सी बी टी टू भी होगा, सी बी टी टू भी आपका होगा, लेकिन अब इन्होंने फाइनली रिपोर्ट डाल दी है इसके अंदर कि इसके will be a single stage examination, there will be no second stage, यानी कि सेकंड स्टेज जो है वो ख़त्म हो चुका है। अगले पॉइंट में हम देखते हैं R R C C wise, R R C wise C B T will be held level one. Also maximise available capacity is recommended to used to significantly reduce the number of shifts involved for each RRC and to speed up the examination। यानी कि इन्होंने यहाँ पे ये भी बोल दिया है कि हम जल्दी से जल्दी, स्पीड अप का मतलब ये है कि जल्दी से जल्दी जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लेंगे। वहीं आप फिफ्थ पॉइंट में, नेक्स्ट पॉइंट में आप देख सकते हैं percentile based normalization which is simply simple and easy to understand will be used will be used wherever the number of shift involved and more than one। यानी कि जो परसेंटाइल आपका होगा उसके बेस पर आपको नॉर्मलाइजेशन दिया जाएगा, और क्यों ये कब लागू होता है, जब एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट आपकी होती है। वहीं अगर मेडिकल स्टैंडर्ड की बात आप करते हैं तो medical standard as in Indian Railway medical manual will be used for different post level one, यानी कि जो उनके पोस्ट लेवल के हिसाब से उनके मेडिकल थे वो आपके मेडिकल इसमें रहेंगे। इसके अंदर आप नेक्स्ट पॉइंट के अंदर आप देख सकते हैं any available income and asset certificate for candidate who had applied under economically weaker section will be considered as valid, यानी कि जो ई डब्ल्यू एस का जो बड़ा मुद्दा था उनको इन्होंने वैलिड मान लिया गया है। वहीं अगर हम अब बात करते हैं कि RRC ग्रुप डी का और Ntpc का एग्ज़ाम कब हो सकता है, तो वो इसके अंदर लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। Revised result of all pay level to be declared by the first week of April, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में आपका रिजल्ट आ जाएगा। Second stage CBT for pay level six to be held in May, यानी मई के अंदर आपका जो है स्टेशन मास्टर के लिए आपका जो है एग्ज़ाम कर लिया जाएगा। CBT two stage for the other pay level to be conducted after giving the reasonable gap, यानी कि एक गैप रखा जाएगा लेवल सिक्स के बाद, तो आपका सी बी टी टू यानी कि लेवल टू थ्री फोर फाइव के लिए आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे। वहीं इसके अंदर क्या लिखा है नेक्स्ट पॉइंट के अंदर, it has been decided to follow received methodology with special condition for conduct for CBT of CBT for level one due to elimination of CBT stage two, यानी कि फर्स्ट स्टेज सीबीटी की जो मेथोडोलॉजी रखी जाएगी वो कंडीशन के अकॉर्डिंग रखी जाएगी और इसके अंदर कोई भी सीबीटी टू आपका नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, this will involve mobilisation of additional infrastructure logistic to conduct CBT for level one with significant increase in per shift. Effort will be made to have the exam conducting agency, यानी कि इन्होंने बोला है कि इसके अंदर कि जो शिफ्ट वाइज होगा उसके अंदर जो डेंसिटी है यानी कि जो पर शिफ्ट है उसको बढ़ा दिया जाएगा। और वहीं लास्ट पॉइंट में हम देखते हैं CBT of level one is planned to be held in tentative in July, यानी कि आप देख सकते हैं कि अब आपको Ntpc के भी और ग्रुप डी के भी जो डेट है, Rrc की भी डेट आपको पता चल चुकी है, एग्ज़ाम आपका कब तक हो सकता है। तो अब आप लग जाइए अपनी तैयारी में। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you for watching.